Hey guys, welcome to Devbhoomi career point. तो देखिए, सामान्य हिंदी के महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर भाग 26 है। इसमें भी कवर करेंगे सामान्य हिंदी के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर, महत्वपूर्ण एमसीक्यूज जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। बात करूँ Uksssc, CTET, U Tet और उसके साथ साथ एसएससी जीडी, वहाँ पे भी हिंदी का पोर्शन पूछा जाएगा 25 नंबर का। ठीक है, तो काफ़ी महत्वपूर्ण ये टॉपिक है जो हिंदी वाला चल रहा है हमारा, तो इसको बिल्कुल स्किप और मिस ना करें आप। तो चलिए देखेंगे सामान्य हिंदी के महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर भाग 26। तो पहला क्वेश्चन है इसमें देखिए, इत्यादि शब्द में कौन सी संधि है? ठीक है, तो इत्यादि में कौन सी संधि है? ऑप्शन है गुण संधि, यंग संधि, दीर्घ संधि या व्यंजन संधि। तो इत्यादि का अगर मैं संधि विच्छेद करूं तो ये हो जाता है इति धन आदि। ठीक है, और इसके बाद यहाँ पे यो आ जाता है, तो ये किस संधि का विशेषण है, विशेषता है? यंग संधि। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यंग। निम्नांकित में से किस शब्द का अर्थ कमल होता है? उत्पल, उपल, जलद या नीरद? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए उत्पल। ठीक है, उत्पल का यहाँ पे सही अर्थ होता है कमल। नेक्स्ट देखिए, निम्नांकित वाक्य में रिक्त स्थान को भरने के लिए सही शब्द का चयन कीजिए। तो फिल इन द ब्लैंक्स भरना है आपने। मुंशी प्रेमचंद एक सफल डैश डैश थे, गीतकार, उपन्यासकार, नाटककार या कवि। ठीक है, तो ध्यान रखेंगे मुंशी प्रेमचंद क्या थे? एक मशहूर उपन्यासकार थे, सफल उपन्यासकार थे। Option B is the right answer. Next देखिए, निम्नांकित शब्दों में से आवर्त शब्द का सही अर्थ क्या है? आवर्त का अर्थ क्या होता है? गोल, ढक्कन, चांदनी या भंवर। ठीक है, तो आवर्त शब्द का सही अर्थ होता है गाइस, इसका आंसर है ऑप्शन डी भंवर। नेक्स्ट देखिए, हिंदी के कवि सुमित्रानंदन पंत का जन्म स्थान बताइए। ठीक है, तो हिंदी के कवि सुमित्रानंदन पंत, इनका जन्म स्थान हमारे ही राज्य में है, उत्तराखंड में। बड़े सौभाग्य की बात है। और इनका जन्म हुआ था, महत्वपूर्ण टूरिस्ट प्लेस है राज्य का, कौसानी। ठीक है, काफ़ी अच्छा प्लेस है जिसको उत्तराखंड का स्विट्जरलैंड भी बोला था इसको गांधी जी ने, कौसानी को। शुद्ध शब्द का चयन कीजिए। तो क्लेश कौन सा होता है, सही शब्द बताना है आपने, क्लेश। ठीक है, तो ध्यान से देखेंगे अगर चारों ऑप्शनों को, तो इसमें शुद्ध इसका जो शब्द है, शुद्ध शब्द क्लेश का, वो होगा ऑप्शन बी। ठीक है, अपेक्षा का विलोम शब्द बताइए। तो अपेक्षा का विलोम क्या होगा? निंदा, अनुपेक्षा, उपेक्षा या तिरस्कार। तो अपेक्षा का विलोम होता है उपेक्षा। कौन सा शब्द अंबर का पर्यायवाची है? आकाश, अवनी, मेघ, बादल। तो आकाश का पर्यायवाची शब्द है इसमें, ठीक है, ऑप्शन ए अंबर का पर्यायवाची है आकाश। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, कौन सा शब्द मित्र का पर्यायवाची नहीं है? तो नहीं है बताना आपने, कौन सा मित्र का नहीं है, ठीक है। ऑप्शन है अली, सखा, सुहृद, मीत। तो ध्यान से देखिए, काफ़ी कंफ्यूजिंग ऑप्शन है। तो ये इसका आंसर है ऑप्शन ए, अली। अली नहीं होता, ठीक है, मित्र का। बाकी सखा, सुहृद और मीत तीनों ही मित्र के पर्यायवाची हैं। अनुपस्थित शब्द में कौन सा उपसर्ग है? ये काफ़ी बार पूछा जाता है, मैंने काफ़ी एग्जाम में देखा है इस क्वेश्चन को। अनुपस्थित शब्द, इसमें कौन सा उपसर्ग होगा, ठीक है। देखिए अनुपस्थित किसका विलोम है? उपस्थित का, ठीक है, उपस्थित का विलोम हो जाता है अनुपस्थित। तो उपस्थित में हम क्या लगाएं आगे से कि अनुपस्थित हो जाए, ठीक है। तो इसमें अन उपसर्ग होता है, अन धन उपस्थित, ये हो जाएगा अनुपस्थित, ऑप्शन सी। निम्न निम्नलिखित में रिक्त स्थान की पूर्ति के लिए उपयुक्त शब्द क्या होगा? व्यर्थ समय मत गवाओ, डैश डैश पछताना पड़ेगा, ताकि, क्योंकि, तुरंत, अन्यथा। तो इसमें सही जो सूटेबल वर्ड आ रहा है फिल इन द ब्लैंक्स में वो होगा अन्यथा। व्यर्थ समय मत गंवाओ अन्यथा पछताना पड़ेगा। अगला देखिए, निम्नांकित वाक्य के लिए समुचित शब्द क्या होगा? तो एक व्यक्ति एक शब्द बताना है आपने पूरे वाक्य के लिए। व्यक्ति जिसे भूमि के आंतरिक तत्वों की जानकारी हो, तो भूमि के आंतरिक तत्वों की जानकारी हो क्या कहलाता है? वैज्ञानिक, ज्योतिषी, अनुसंधानता, अनुसंधाता या भूगर्भवेत्ता। तो इसको बोलते हैं भूगर्भवेत्ता, ठीक है, जियो साइंटिस्ट होता है ये। नर की अरु नल नीर की गति एक करी जोई, जैतो नीचो है चले तै तो ऊंचो होई। उक्त दोहे के रचनाकार कौन है? ठीक है, तो ये थोड़ा कठिन हो सकता है नए कैंडिडेट्स के लिए जिन्होंने पढ़ा है, ठीक है। तो ये दोहा है एक्चुअली, ऑप्शन है कबीर, रहीम, बिहारी, तुलसी, ठीक है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, बिहारी का है ये, ठीक है। नर की अरु नल नीर की गति एक करी जोई, जैतो नीचो है चले तै तो ऊंचो होई। तो बिहारी जो कवि हैं इनकी रचना है ये, उनकी पंक्तियां हैं। सहृदय लोग बुरा नहीं सोचते, तो उपयुक्त वाक्य में रेखांकित शब्द सहृदय के समानार्थी शब्द का चयन कीजिए। तो सहृदय को यहाँ पर अंडर अंडरलाइन किया गया है, इसका सही अर्थ समानार्थी वाक्य में ढूंढना है आपने। अच्छे हृदय के लोग बुरा नहीं सोचते, विशाल हृदय के लोग बुरा नहीं सोचते, कमजोर लोग बुरा नहीं सोचते या दयालु लोग बुरा नहीं सोचते। इसका सूटेबल आपने अर्थ निकालना है सहृदय का इसमें। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, दयालु लोग जिनके हृदय में दया है वो कभी किसी का बुरा नहीं सोचते। अगला देखिए, किए गए उपकार का फल न मानने वाला क्या कहलाता है? तो किए गए उपकार का फल न मानने वाला क्या कहलाता है? कृतघ्न, ठीक है। और उपकार मानने वाला कहलाता है कृतज्ञ, ऑप्शन ए।
नेक्स्ट देखिए, सभी श्रोता यथास्थान बैठे थे, व्याकरण की दृष्टि से इस वाक्य में रेखांकित पद यथास्थान क्या है? तो देखिए सभी श्रोता यथास्थान बैठे थे, यथास्थान बताना है आपने क्या है, अव्यय है, संज्ञा है, क्रिया विशेषण है या विशेषण है, ठीक है। तो इसका सिंपली आंसर हो जाएगा अव्यय होता है, ठीक है। यथा जो शब्द होता है यथा, और और जगह भी लगते हैं ना अन्य जो अव्यय हम यूज करते हैं, ये अव्ययी भाव समास में भी इसका उदाहरण देखने को मिलता है आपको, यथा लगना, ठीक है, गैर लगना आगे से, तो ये सभी क्या होते हैं, अव्यय होते हैं। तो यथा स्थान मतलब अपने स्थान पे बैठे थे, यथा जोड़ दिया उसमें, एक अव्यय जोड़ दिया, ध्यान रखेंगे। अगला जो पंक्तियाँ आ रही हैं काफ़ी महत्वपूर्ण है, ठीक है। मुझे तोड़ लेना वनमाली, देना उस पथ पर फेंक, मातृभूमि पर शीश चढ़ाने, जिस पथ पर जावे वीर अनेक, ठीक है। मुझे तो बिल्कुल याद आ गया है किसकी पंक्तियाँ हैं ये, और मेरे को काफ़ी मेरी फेमस ये कविता भी है, इसको मैं सुनाना चाहूँगा एक बार आपको। चाह नहीं मैं सुरबाला के गहनों में गूथा जाऊँ, चाह नहीं प्रेमी माला में बिन प्यारी को ललचाऊं, चाह नहीं सम्राटों के सौ पर हे हरि डाला जाऊँ, चाह नहीं देवों के सिर पर चढ़ू भाग्य पर इठलाऊं, मुझे तोड़ लेना वनमाली, देना उस पथ पर फेंक, मातृभूमि पर शीश चढ़ाने, जिस पथ पर जाऊँ वीर अनेक। इस कविता का जो शीर्षक था वो भी मुझे आज याद है। इसका शीर्षक था पुष्प की अभिलाषा, और इसके जो राइटर हैं वो है माखनलाल चतुर्वेदी जी, ठीक है। काफ़ी एक हिसाब से दिल को छूने वाली ये कविताएं हैं। इसमें फूल की अभिलाषा बताई गई है कि फूल सबसे ज़्यादा अपनी जो गरिमामय उपस्थिति बताता है उस पथ में जहाँ पे जिस रास्ते से होकर सैनिक देश के लिए लड़ने जाता है। नेक्स्ट देखिए, भारत भारती की रचना किसने की थी? ऑप्शन है रामधारी सिंह दिनकर, श्याम नारायण पांडे, मैथिली शरण गुप्त या जयशंकर प्रसाद। तो भारत भारती रचना है मैथिली शरण गुप्त जी की, ऑप्शन सी। मूर्ख व्यक्ति के सामने ज्ञान की बातें करने के लिए उपयुक्त मुहावरा क्या होगा? तो मूर्ख व्यक्ति कोई उसके सामने आप ज्ञान की बातें कर रहे हैं, मतलब कबीले में गए और कबीले में आप फ्रेंच बोल रहे हैं, कैसे हो पाएगा, ठीक है। तो इसके लिए सिंपली जो मुहावरा होता है हमारे स्थानीय जगहों पे लोकप्रिय भी है ये मुहावरा, भैंस के आगे बीन बजाना, ठीक है। अरे भाई भैंस के आगे बीन बजेगी क्या समझेगी, क्या खाक समझेगी वो? ऐसे ही मूर्ख व्यक्ति को अगर आप ज्ञान की बातें बताएंगे तो वो हो सकता है आपका सिर फोड़ दे, ठीक है, ना कि वो समझेगा। तो दूर रहिएगा थोड़े ऐसे लोगों से। अगला देखिए कवि का, देखिए कवि वाला मैं जो भी आज तक मैंने आपको हिंदी का एमसीक्यू सीरीज दिया वहाँ पे आपको हर बार ये क्वेश्चन दिखा होगा। इतना इंपॉर्टेंट है, इतनी इंपॉर्टेंस है इस क्वेश्चन की कि हर जगह दिख जाता है। इसका सही होता है कव कवयित्री, ठीक है, ऑप्शन डी वाला कवयित्री, ठीक है। राजपुत्र में कौन सा समास है? देखिए समास अभी Uksssc के सिलेबस में है नहीं, ठीक है, और लेकिन CTET और U Tet और एसएससी जीडी में वो मिलेगा आपको। तो राजपुत्र अगर इसको मतलब राजा का पुत्र, ठीक है, राजा का पुत्र हो जाता है, तो राजा का पुत्र तो ये किस समास की विशेषता है? तत्पुरुष समास।
नेक्स्ट देखिए, निम्नांकित में विदेशी भाषा का शब्द छांटिए। तो विदेशी भाषा का शब्द ध्यान से देखिए, अब इनमें बड़ा कन्फ्यूजन होता है, इसको आपको थोड़ा पढ़ना पड़ेगा हिंदी में। विदेशी भाषा के शब्द, देश शब्द, फारसी, उर्दू, पुर्तगाली, फ्रांसीसी, ठीक है, सभी और इंग्लिश पढ़ने पड़ेंगे आपको। तो इसका देखिए परिभाषा, असीमित, अपील, उलूक। तो इनमें से जो विदेशी शब्द है सिंपली पता चल रहा है अगर जिन लोगों ने पढ़ाई किया, अपील, ठीक है, अपील एक विदेशी भाषा का शब्द है। लास्ट है देखिए, नर और नल नीर की गति एक सी है क्योंकि दोनों ही ऊपर उठकर झुकते हैं, दोनों की प्रकृति शीतल होती है, दोनों की प्रकृति कल्याणकारक है, दोनों का स्वभाव कोमल है, ठीक है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, दोनों ही ऊपर उठ तक उठकर झुकते हैं, ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं समझाना चाहूँगा, नर और नल नीर की बात हो रही है यहाँ पे, ठीक है। आ, नल नीर का मतलब हो गया यहाँ पे लहर हो गई, कोई लहर जो चलती है वो एक बार तो ऊपर जाती है, ठीक है, और उसके बाद अंततः नीचे ही आती है, मतलब झुकती है। वैसे नर का भी है, नर के पास ज़्यादा वैभव आने के कारण, धन आने के कारण क्या होता है, वो काफ़ी अहंकारी हो जाता है, लेकिन अंततः एक ऐसा समय आता है कि उसको ऊपर से नीचे आना पड़ता है, मतलब झुकना पड़ता है उसे भी, ठीक है, क्योंकि किसी के सहयोग के बिना ये जीवन संभव नहीं हो पाता। भले आप कितने भी अमीर बन जाएं, आप पैसे से ही सब कुछ नहीं कर सकते, ठीक है। तो कहने का मतलब नर और नल नील की गति एक सी, दोनों ही ऊपर उठकर झुकते हैं। ध्यान रखिएगा इस चीज़ का, अपने जीवन में भी फॉलो कीजिएगा, भले आप कितने ऊपर चले जाएं, इस चीज़ को याद रखें हमेशा। सबसे पहले हमारा जो जीवन का आधार है वो है बीइंग ह्यूमन, ठीक है, बीइंग ह्यूमैनिटी, मानवता को मारना नहीं है कभी अपने अंदर की, ठीक है गाइज। मैं आपसे यही उम्मीद करता हूँ। तो आज का पार्ट यहीं पे समाप्त होता है, मिलूंगा मैं आपको जल्द ही नेक्स्ट पार्ट में। तब तक अच्छे से आप अपनी स्टडी कीजिए, कोई भी डाउट्स या क्वेरी है फेसबुक पेज पे मैसेज कीजिए हमें। हमारा फेसबुक पेज है Devbhoomi Career Point के नाम से, और उसके साथ साथ टेलीग्राम, टेलीग्राम जो चैनल है उसको ज्वाइन कीजिए, वहाँ पे भी नोटिफिकेशन देते रहता हूँ मैं, जॉब के रिगार्डिंग हो या कोई अन्य महत्वपूर्ण। इसके साथ साथ जल्दी जब यूके पुलिस आएगा, मैंने आपको बताया ऑनलाइन क्लासेस शुरू हो जाएंगी और उसमें विशिष्ट और सीमित सीटें ही रखी जाएंगी, ध्यान रखेंगे जो डेडिकेटिंग स्टूडेंट हैं वो वहाँ पे शामिल होंगे, ठीक है। तो गाइज मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, अपना ध्यान रखिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।